नमश्काल मैं हूँ अशोग और स्वागात आपका मेकनिकल लेक्सस में आजका हमारा टौपिक है वेल्डिंग प्रोसेस के बारे में की वेल्डिंग के different kind के process कौन-कौन जे होते हैं यानि वेल्डिंग को broadly कितने parts में classify किया गया तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं welding की welding क्या होती है देखें welding एक permanent joining process होता है जिसमें localized correlation को attend किया जाता है एक suitable temperature पे और इस welding को करने के दौरान हमें heat और pressure के जरुवत हो भी सकती है हम इसको classify करते है welding process को देखें welding process को mainly 3 parts में classify किया गया है मैं यहाँ पर इसका चार्ट बना देता हूँ देखें पहला जो टाइप है इसका उसको कहा जाता है solid stage solid state welding जिसको technically autogenius के नाम से भी जाना जाता है यानि यह autogenius welding कही जाती है second type को कहा जाता है liquid state welding यह liquid state welding जिसको हम homogenius welding के नाम से भी जानते हैं homogenius welding और last और तीसरा जो है इसकी classification में उसको कहा जाता है solid या liquid welding या liquid state welding या फिर इसको heterogenius के नाम से भी जाना जाता है हमारी जो welding है वो प्रोडलिक इन तीन टाइप्स में ही classify की गई है इन तीन टाइप्स के ही further classification है जिसको हम welding classification के नाम से भी जानते हैं चलिए हम बात कर लेते हैं solid state welding क्या होती है जिसको autogenius welding के नाम से भी जाना जाता है देखिए autogenius welding उन welding को कहा जाता है जिसमें हमें welding करने के लिए किसी भी additional filler material के अफशकता नहीं होती यानि यहाँ पर welding कैसे perform करेंगे या तो यहाँ पर heat का use करेंगे या फिर pressure का use करेंगे यानि कि आगर हम बात करें मुझे दो parent metal को जोड़ना है यह मेरा parent metal A है यह मैं मान लेता हूं यह मेरा B है यह दोनों same material है अब मेरे को इसको weld करना है एक तो इसमें हम किसी भी filler material का use नहीं कर सकते यानि यहाँ पर हमारा filler material use नहीं होगा used not अब देखिए आप हम इसे welding करनी है तो इसको welding करने के लिए जो processor है उसको कैसे करेंगे या तो इसका जो age है यह जो इसका age है इसको हम heat देंगे इतनी heat देंगे कि यह दोनों आपस में melt हो जाए और उसके बाद हम यहाँ पर opposite direction में pressure apply करेंगे यह pressure क्या करेगा इन दोनों weld को joint कर देगा तो इस तरह से जो हमारी welding होती है उसको autogenius welding यानि solid state welding कहा जाता है यहाँ पर solid state welding कहने का reason यही है कि यहाँ पर हमारा fusion नहीं होता यानि यहाँ पर हम external heat का use करके fuse नहीं करते जो heat develop होती है वो within metal develop होती है within metal contact के थूरू pressure के थूरू friction के थूरू या कोई भी other mode हो सकता है चलिए इसके advantage की बात कर लेते हैं सबसे अच्छी advantage solid state welding की वो यह होती है कि इसमें हमें filler material का use नहीं करना होता अगर हम यहाँ पर filler material का use नहीं करेंगे तो हमारी बहुत सारी कोष्ट बटसती है welding की उसके बाद welding होने के बाद जो हमारे यहाँ पर माल लीजए यहाँ पर हमारा filler material नहीं है अगर filler material होता तो यहाँ पर कुछ इस तरह की उब्री हुई shape आती इस shape को reinforcement कहते हैं अब क्या होता है कि उसके बाद हमें यहाँ पर grinding भी करनी पड़ती है इसको smooth करने के लिए तो यहाँ पर हमारी grinding की cost भी बच रही है तो यहाँ पर यह इसके प्रमुक advantages है इसका मगर disadvantages भी है जैसे कि यहाँ पर जो हमारी welding होती है वो कैसी होती है वो thin sheets में होती है यानि यहा चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी दूसरी advantages की sorry disadvantages की दूसरी यह कि यहाँ पर जो हम weld करते हैं उसकी position limited है जैसे कि अगर हमें यहाँ पर weld करना है तो यहाँ तो हम यहाँ पर butt weld ही कर सकते हैं यहाँ फिर ज्यादे से ज्यादा एक दूसरे के ऊपर जब यह overlap हो जाते हैं तो उसको lap कहा जाता है यहाँ पर lap welding तो यह पर lap welding कर सकते हैं यह था दोस्तो autogenius welding के बारे में चलिए अब हम आते हैं liquid stage welding के बारे में liquid stage welding को homogeneous welding के नाम से भी जाना जाता है यह होती क्या है देखिए जब दो kind के same metals को हम weld करते हैं with the help of filler materials यानि हमें यहाँ पर filler material की help से दो metal को welding या homogeneous welding कहा जाता है चलिए देख लेते हैं इसको diagram के थुरू माल लेजए यहाँ पर मेरे दो metal है यह metal A है और यह metal B है अब मेरे को यहाँ पर weld करना है तो यहाँ पर मेरे को एक additional filler material की जुरत होगी यह मेरे additional filler material है चलिए यहाँ पर filler material की बात आई है तो थोड़ा इसको discuss कर ल composition होती है chemical composition of filler material chemical composition of filler material of filler वो हमेशा almost almost same होती है हमारे parent material या इन्हें base material भी कहा जाता है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इनको parent material भी कहा जाता है या फिर इनको base material के नाम से भी जाना जाता है तो filler material के जो chemical composition है वो इन दोनों material यानि यह तो almost same material है इनकी composition के almost almost same होनी चाहिए इस तरह से जो welding perform होती है उसको liquid stage welding यानि homogeneous welding कहा जाता है दूसरा यह filler material का melting point जो होता है वो इस base material के melting point से हमेशा कम रहता है उसका reason क्या होता है अगर इसका base material का melting point हम same कर देंगे filler material के तो welding नहीं हो पाएगी क्योंकि यहाँ पे जो हमारा metal है वो पूरा fused हो जाएगा अब देखिए यहाँ पे fusion का use होता है याद रखना यह है fusion का use तो इसलिए homogeneous welding को fusion welding के नाम से भी जाना जाता है यानि इसको हम fusion welding भी कहते हैं यह हमारी fusion welding है तीसरा यह जो filler material use होता है यह दो टाइप का हो सकता है एक तो consumable हो सकता है consumable का मतलब है कि हाँ पे जब welding कर रहे हैं तो यह हमारा melt होके इसके उपर पूरा का पूरा फिल हो जाए और इसके gap में चला जाए कुछ इस तरह से दूसरा होता है यह non-consumable यानि यहाँ पर इसका जो use है वो heat develop करने के लिए किया जाता है कुछ additional filler material use नहीं करते हैं महाँ पर हम एक other material का use करते हैं बट वो as a filler material count नहीं होता तो इस type का जो filler material होता है दूसरा वो non-consumable type का होता है तो इस तरह की welding जो होती है जिसमें fusion develop होता है यहाँ पर age में और इसको fill करा जाता है with the help of a filler material इस welding को कहते है liquid state welding या fusion welding और इसे homogeneous welding के नाम से भी जाना जाता है इसकी advantage क्या होती है कि यहाँ पर हम thickness जो हमारी sheet की होती है वो बड़ी sheetों में कर सकते हैं easily यहाँ पर जुड़ने वाली जो position है वह different kind की हो सकती है यानि यहाँ पर हम T joint, L joint, corner joint, A joint और भी बहुत टाइप के shape हैं जिसको हम liquid state welding यानि fusion welding के help से perform कर सकते हैं मगर यहाँ पर disadvantage यह हो जाती है कि यहाँ पर हमारा additional filler material यूज हो रहा है इसकी cost बढ़ रही है और साथ के साथ उसके बाद हमारे यहाँ पर जो machining process होंगे उसके भी cost बढ़ती है मगर यहाँ पर cost बढ़ रही है मगर यहाँ पर joint create होता है वो बहुत strong होता है as compared to solid state यानि heterogeneous और autogenous के comparison में चलिए अब हम आते है last welding पर जिसे कहते है solid liquid stage welding यहाँ पर solid लिक्विड लिखने का जो reason है वो यह है कि यहाँ पर solid stage में भी perform हो सकती है या कुछ portion इसका liquid stage में भी perform किया जा सकता है इसको heterogeneous welding के नाम से जाना जाता है चलिए इसके चर्चा करते हैं तेखिए यह सेम है almost almost हमारे homogeneous के मगर जो एक main difference होता है इसमें वो यह होता है कि यहाँ पर जो welding हम perform कर रहे हैं और इसके अंदर जो filler material यहाँ पर यूज कर रहे है यह हमारा filler material है यहां पर दोनों की composition में जमीन आसमन का फरक है यानि यहां पर जो composition है वो entirely different है जबकि हमारे यहां पर ऐसा नहीं था यहां पर filler material की जो composition थी वह हमारे base material की भी composition थी यहां पर heterogeneous में filler material की composition अलग हो जाती है हमारे base materials से इसलिए इसको heterogeneous welding के नाम से जाना जाता है इसके case में हमारी जो main 2 welding आती है वह एक है हमारी soldering जिसको soldering के नाम से आपने सुनाई होगा टाका भी कहते हैं soft टाका दूसरी होती है हमारी brazing जिसको hard टाका यानि थोड़ा strong bonding कही जाती है इस compare to soldering चलिए दोस्तों यह ता आज के हमारे welding process के बारे में